हेलो एफ्रिबाडी कैसे हो आप सब और मैं आप सभी को बता दू जियो टेलिकॉम इंडिस्ट्री के तरफ से काफी बड़ी प्रेस रिलीज सामने आईए 9th of October 2019 को और उस प्रेस रिलीज में कुछ इस तरीके से लिखा गया है अगर आप 10 October के बात से या फिर 10 October से कोई भी रिचार्ज होगे आई यू सी टॉप आप बोचर के तौर पे आपको अलग से रिचार्ज कराना पड़ेगा 10 रुपे 50 रुपे या फिर 100 रुपे ये कुछ टैरिफ प्लैंज है और 20 रुपे ये निव टैरिफ प्लैंज जियो ने लाया है अगर आप ज्यादा कॉल करते हो नौन जियो वाले नंबर पे मैं आपको बता दू आई यू सी गाइज ये जो टैरिफ जो न्यू लांच किया है जियो ने ये कोई न्यू नहीं है इसको बोलते थे इंटर कनेक्शन यूजे चार्ज और ये पैसा गाइज लेता था हमारा ट्राइ टेलिकॉम रेगुलेटर प्रेस रिलीज में बोला था अगर जनवरी 2020 जब आएगा तो हम ये टैरिफ भी नहीं रखेगे बिलकुल जीरो कर देगे फिर बाद में हुआ यो कि जियो को लगा कि मैं महान बन जाता हूँ और सब कुछ फ्री दे रहता हूँ फिर बाद में जियो गाईज अन्यू आया म मार्किट में और यह सब कुछ फ्री देते गया इसके जितने भी टैरिफ प्लांज है सब कुछ सेम वैसे के वैसे ही है तो जिसके वज़े से जियो को काफी बड़ा नुकसान जिलना पड़ा इस प्रेस रिलीज में गाईज उन्होंने लिखा यहां पर आप देख लो रोज इस पेकरता था वह सामने वाला टेलिकॉम ऑप्रेटर गर आप जियो के नंबर से किसी और टेलिकॉम आप्रेटर को को जितने वह इंडिया के अंदर उनके तरफ से जियो के नंबर पे सिर्फ एक miss call जाता था और सामने जो जियो का customer है वो उनको return में call करता था तो यहाँ पे वही बता रहा है जियो के 25 से 30 करोड मिस्ट पॉस उनको daily basis पे आती थी जिसका नुकसान उनको जहिलना पड़ा और उनको पे करना पड़ा 13500 करोड रुपय है आयूसी चार्जेस के नाम पे try को तो यह गाइस कुछ इस तरीके से यह पूरा का पूरा fund है मुझे उमीद करता हूं मैं कि आप सभी को यह fund समझ में आ गया होगा और अभी जियो वाला ऐसा सोच रहा है कि अगर इन फ्यूचर जनवरी में अगर जियो ने नहीं इन फ्यूचर अगर ट्राय ने नहीं हटाया आयूसी चार्ज को तो पूरा का पूरा पैसा उसको भी जेब से भरना पड़ता था इसलिए उसने सेफ खेलने के लिए गए सामने यह प्रेस रिलीज लेकर आ चुका है और उनका ऐसा भी कहना है कि अगर बाद में ट्राय ने यह हटा दिया चार्ज तो हम लोग भी इसको जीरो कर देगी यहां पर देख सकते हैं आयूसी चार्ज इसमेड जीरो बाइट्राय तो कुछ इस तरीके से है अगर आपको जीओ से जीओ ही कॉन्टैक्ट है तो आपको कुछ पी टेंशन लेने की जरुवत लिए क्योंकि और जो उसका प्लान है वही सेम तो सेम रहेगा बस यह जो न्यू प्लान मैंने आप सभी आपको करने पड़ेगी जिसके अंदर कॉंपलिमेंटरी में आपको एक जीओ डेटा भी जीओ दे रहा है क्योंकि जीओ कैसा बोला है डेटा बिल्कुल प्री है बस कॉलिंग की पैसे कटते हैं तो मेरा मैं तो यह कहूंगा आप लोगों से कि अगर आप नॉन जीओ कस्ट पूरा जीरो कर दीजिए जब जाके सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा सब कुछ वैसा का वैसा ही हो जाएगा और एक बात अपी मैं बता देता हूं नॉन जीओ कस्टमर्स को अगर आप सोच रहे हो जीओ ने लेके आए तो आइडिया वोड़ा फोन नहीं लेके आएगे तो आप यह बिल्कुल गलत सोच रहे हो क्योंकि जीओ ने अगर यह लॉंच कर दिया तो उलुग भी अपनी प्रेस रिलीज बहुत ही जल लॉंच कर देगे और अपने टैरिप्स भी पता देगे क्योंकि जीओ ने मोनोपोली बना के रखा है तो जो यह करता है वही बाकी सारे आपरेटर्स करते हैं मैं इस आर्टिकल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और यहां पर जीओ की वेबसाइट के उपर भी एक वीडियो के द्वारा इंग्लिश में यह वीडियो है तो जिसको इंग्लिश समस्ति है वह वीडियो देख लीजिए और रीड कर यह था मेरा वीडियो और यह थी ब्रेकिंग न्यूज जियो की तरब से